Hello everyone, welcome in our chemistry class and आज हम देखेंगे list of one to thirty elements. ठीक है, एक से तीस तक एलिमेंट्स की हम नेम देखेंगे। यहाँ पे है उसका एटॉमिक नंबर, यहाँ पे है element name और यहाँ पे है सिंबल। ठीक है, तो एटॉमिक नंबर वन किसका होता है? हाइड्रोजन का, जिसका सिंबल होता है एच, इसको हम एच से लिखते हैं। ठीक है, एटॉमिक नंबर टू किसका होता है? हीलियम, जिसका सिंबल होता है एच ई। इसका फर्स्ट और सेकंड लेटर यहाँ पे होता है एच ई, हाइड्रोजन का फर्स्ट लेटर होता है तो एच। थ्री हमारा किसका होता है? लिथियम का, जिसका सिंबल होता है एल आई, इसका फर्स्ट और सेकंड लेटर है इसमें। फोर किसका होता है? बेरिलियम, जिसका सिंबल होता है बी ई। फाइव होता है हमारा बोरॉन, जिसका सिंबल होता है बी। सिक्स होता है कार्बन, जिसका सिंबल होता है सी। एटॉमिक नंबर सेवन होता है हमारा नाइट्रोजन का, जिसका सिंबल होता है एन। एट होता है हमारा ऑक्सीजन, जिसका सिंबल होता है ओ। नाइन होता है हमारा फ्लोरीन, जिसका सिंबल होता है एफ। टेन होता है नियॉन, जिसका सिंबल होता है एन ई। इलेवन होता है हमारा सोडियम का, जिसका सिंबल होता है एन ए। ट्वेल्व होता है हमारा मैग्नीशियम का, जिसका सिंबल होता है एम जी। थर्टीन होता है हमारा एल्यूमिनियम का, जिसका सिंबल होता है ए एल। फोर्टीन होता है हमारा सिलिकॉन का, जिसका सिंबल होता है एस आई। एंड फिफ्टीन हमारा होता है फॉस्फोरस का, जिसका सिंबल होता है पी। एटॉमिक नंबर सिक्सटीन हमारा होता है सल्फर का, जिसका सिंबल होता है एस। सेवनटीन होता है क्लोरीन का, जिसका सिंबल होता है सी एल। एटीन होता है हमारा आर्गन का, जिसका सिंबल होता है ए आर। नाइनटीन होता है पोटेशियम का, जिसका सिंबल होता है के। ट्वेंटी हमारा होता है कैल्शियम का, इसका सिंबल होता है सी ए। ट्वेंटी वन होता है हमारा स्कैंडियम, जिसका सिंबल होता है एस सी। ट्वेंटी टू होता है हमारा टाइटेनियम, जिसका सिंबल होता है टी आई। ट्वेंटी थ्री होता है हमारा वेनेडियम का, जिसका सिंबल होता है वी। एटॉमिक नंबर ट्वेंटी फोर होता है हमारा क्रोमियम का, जिसका सिंबल होता है सी आर। ट्वेंटी फाइव होता है मैंगनीज का, जिसका सिंबल होता है एम एन। ट्वेंटी सिक्स होता है हमारा आयरन, जिसका सिंबल होता है एफ ई। ट्वेंटी सेवन होता है कोबाल्ट का, जिसका सिंबल होता है सी ओ। ट्वेंटी एट हमारा होता है निकिल का, जिसका सिंबल होता है एन आई। ट्वेंटी नाइन हमारा होता है कॉपर का, जिसका सिंबल होता है सी यू। एंड थर्टी हमारा होता है किसका? जिंक का, जिसका सिंबल होता है जेड एन। ठीक है।